Singh rashi वाले दोस्तों, आपकी राशि के भाग्य भाव पर गुरु का संचार अत्यधिक उत्तम बना हुआ है, भाग्य को बुलंद करने वाला है। परंतु अभी तक आपको भाग्य का वह सुख एवं सहयोग नहीं मिला होगा जो कि मिलना चाहिए, क्योंकि भाग्य भाव और गुरु दोनों राहु और शनि के वक्र प्रभाव से ग्रस्त चल रहे हैं। लेकिन अब गुरु भी शनि और राहु को उनकी भाषा में ही सबक सिखाने जा रहा है। चार सितंबर से गुरुदेव भी मार्गी अवस्था से वक्री होने जा रहे हैं। इससे गुरु का बल बढ़ जाएगा। वक्री अवस्था में शुभ ग्रह के और अधिक बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। भाग्यभाव पर गुरु की मजबूत स्थिति भाग्य को बुलंद करने का कार्य करेगी। भाग्य के बंद दरवाजे खोल देगी। सोया हुआ भाग्य जाग उठेगा। अन्य क्षेत्रों पर भी बहुत सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा। एक एक करके महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर विस्तार से चर्चा करेंगे, इसलिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे Singh rashi वाले दोस्तों, कैसे हो? Singh rashi के अलावा सिंह लगन वाले दोस्त भी इस वीडियो को देख सकते हैं। शुरुआत करते हैं स्वास्थ्य से। पिछले समय से आपकी राशि पर शनि और राहु की वक्र दृष्टि अनावश्यक मानसिक अशांति जैसे भाव पैदा कर रही है। अब गुरु की वक्र दृष्टि पड़नी भी शुरू हो जाएगी, जो शुभता प्रदान करेगी। विचारों में बनी हुई नकारात्मकता काफी हद तक दूर हो जाएगी। विचारों में शुद्धता के साथ सोच सकारात्मक देखने को मिलेगी। सतारह सितंबर तक राशि के साथ राशि स्वामी सूर्य भी गुरु की वक्र दृष्टि में रहेगा, जो स्वास्थ्य को बेहतर बनाएगी। सतारह सितंबर से सूर्य और मंगल दोनों दूसरे भाव पर संचार करेंगे, इसलिए इस दौरान सतारह सितंबर के बाद अपने चेहरे, नाक और दांतों का खास ध्यान रखें। मेरे वह दोस्त जो पहले से ही इनसे संबंधित किसी समस्या से जूझ रहे हैं, वह अधिक सतर्क रहें। बाकी स्वास्थ्य के संबंध में और बड़ी परेशानी की कोई संभावना नहीं है। बात करें शिक्षा की तो गुरु का वक्री अवस्था में संचार विद्यार्थियों के लिए उत्तम रहेगा। विद्यार्थियों की बौद्धिक क्षमता और ज्ञान में वृद्धि करेगा। शिक्षा में रुचि और एकाग्रता बढ़ेगी तथा विद्यार्थी शिक्षा को लेकर काफी उत्साहित दिखाई देंगे। अनुसंधान क्षेत्र से जुड़े विद्यार्थी अपने क्षेत्र में कुछ नया करेंगे। प्रतियोगी परीक्षाओं में भी सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों के लिए सितंबर माह अनुकूल बना हुआ है। समय की शुभता प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता दिलाएगी। कुल मिलाकर विद्यार्थियों के लिए सितंबर माह काफी सकारात्मक रहेगा। बात करें प्रेमियों की तो सितंबर माह में टूटे हुए प्रेम संबंध और रूठे हुए प्रेमी फिर से प्रेम जीवन में दस्तक दे दे तो कोई बड़ी बात नहीं है। प्रेम संबंधों में पिछले समय से चले आ रहे वाद विवाद दूर होंगे। इस माह प्रेमी जन के साथ घूमने फिरने और मौज मस्ती करने के अनुकूल अवसर मिलेंगे। सिंगल दोस्त नए प्रेम प्रसंगों की शुरुआत करने का विचार बना रहे हैं तो सितंबर माह अनुकूल बना हुआ है। प्रेम की अभिव्यक्ति के लिए सतारह सितंबर से पहले का समय अधिक उत्तम रहेगा। बात करें शादीशुदा दोस्तों अर्थात दंपत्य जीवन की, तो आपकी राशि के दंपत्य भाव पर दंपत्य भाव का स्वामी शनि वक्री अवस्था में संचार कर रहा है। शनि की यह स्थिति जीवन साथी के साथ वैचारिक मतभेद पैदा करने के लिए काफी है, इसलिए सितंबर माह में खास ध्यान रखें। जीवन साथी की हाँ में हाँ मिलाते रहें, क्योंकि एक चुप सौ सुख। इसलिए दंपत्य जीवन में छोटी छोटी बातों को तूल ना दें, शांत बने रहें। अब जीवन के अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों जैसे भाग्य, धन, करियर, सुख संपत्ति, संतान, निवेश, विदेश, व्यापार और शत्रुओं के संबंध में सितंबर माह क्या संकेत दे रहा है, उस पर बात करेंगे। सितंबर माह के शुरुआती सप्ताह में महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिल जाएगा, जब चार सितंबर को गुरुदेव मार्गी अवस्था से वक्री हो जाएंगे। गुरु चंडाल योग और शनि की वक्र दृष्टि के कुप्रभाव में काफी हद तक कमी हो जाएगी, उसकी भरपाई होगी। तीस अक्टूबर से भाग्यवा पर बन रहे गुरु चंडाल योग से भी बहुत बड़ी राहत मिलने वाली है। समय नजदीक आ रहा है। गुरु के वक्री अवस्था में संचार से वह राहत अभी से देखने को मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। भाग्य विधाता गुरुदेव का भाग्यभाव पर मजबूत अवस्था में संचार भाग्य की प्रबल शक्ति प्रदान करेगा। गुरु चंडाल योग के कारणवश ईश्वरीय शक्ति और धर्म पर से डगमगा रहे विश्वास में अटूट आस्था देखने को मिलेगी। धर्म कर्म के कार्यों में रुचि बढ़ेगी। संतान सुख में वृद्धि होगी। गुरु का वक्री अवस्था में संचार संतान से संबंधित अधूरे पड़े कार्यों को पूर्ण करेगा। कोई मुश्किल हालात पैदा होते हैं तो भाग्य की प्रबलता सरलता से उन हालातों से बाहर ले आएगी। इसके अलावा भोग विलास, लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों का कारक शुक्र पूर्ण माह व्यय भाव पर संचार करेगा। इसलिए आप मौज मस्ती करने, घूमने फिरने और शौक पूर्ति के कार्यों पर भी खर्चा कर सकते हैं। लग्जरी गैजेट्स, महंगे वस्त्र, महंगे फोन, वाहन या अन्य सुख साधनों पर खर्चा कर सकते हैं। शुक्र की इस स्थिति से विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण बढ़ेगा, इसलिए अपनी भावनाओं और विचारों पर नियंत्रण रखने की अधिक आवश्यकता रहेगी। बात करें बुद्धि, वाणी और व्यापार कारक बुध की, तो आपकी राशि के लिए बुध बहुत महत्वपूर्ण ग्रह है, क्योंकि आपकी राशि के लिए बुध धन और लाभ आपका स्वामी है। इसलिए आपके धन का सारा लेखा जोखा, आपका वही खाता, खजाने की चाबी सब बुध के पास है। बुध का शुभ गोचर धन के आवागमन में तेजी कर खजाने में वृद्धि करने का कार्य करता है। पूरे सितंबर माह में बुध आपकी राशि पर संचार करेगा। सतारह सितंबर तक बुध के साथ राशि स्वामी सूर्य भी संचार करेगा, इसलिए आपकी राशि में बुध आदित्य योग का निर्माण होगा। राशि पर इस योग का विशेष रूप से महत्व है। यह अत्यधिक उत्तम और धनदायक है। बुद्धि बल, ज्ञान और सूझबूझ में वृद्धि करेगा। व्यापारी दोस्तों को भी व्यापार कारक बुध की इस स्थिति का विशेष रूप से लाभ मिलेगा। नई विचारधारा नई योजनाओं को जन्म देगी। इससे व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर मिलेंगे। सरकारी नीतियों से व्यापार में लाभ के मौके मिलेंगे। आय एवं लाभ की स्थिति मजबूत होगी। सतारह सितंबर तक सूर्य का राशि पर संचार जोश और ऊर्जा शक्ति प्रदान करेगा। ऊर्जा की अधिकता से आपके स्वभाव में क्रोध और अहम का भाव भी देखने को मिलेगा। सतारह सितंबर तक क्रोध और अहंकार से दूरी बनाकर रखें तो सतारह सितंबर के बाद अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, क्योंकि सतारह सितंबर को सूर्य राशि परिवर्तन कर दूसरे भाव में प्रवेश कर जाएगा। अब द्वितीय भाव पर दो क्रूर, क्रोधी और गर्म ग्रहों सूर्य और मंगल का संचार आपकी वाणी में कठोरता और क्रूरता का भाव पैदा करेगा। ना चाहते हुए भी वाणी के द्वारा कुवचन और कटुवचन के प्रयोग से सामने वाले की नाराजगी सहन करनी पड़ सकती है। बने बनाए कार्य बाधित हो सकते हैं। इसलिए सतारह सितंबर के बाद वाणी का सोच विचार कर प्रयोग करें। जल्दबाजी और उतावलेपन से बचें। राशिफल में कर्मफलदाता शनिदेव की बात ना करें तो सब कुछ अधूरा है। पूर्ण महीने शनि सप्तम भाव पर वक्री अवस्था में संचार करेगा। दाम्पत्य जीवन के संबंध में तो शनि की स्थिति मिली जुली रहेगी, लेकिन शत्रुओं का सफाया करेगी। वक्री अवस्था में शनि एक भाव पीछे छठे भाव की ओर अग्रसर होगा। इससे छठे भाव के फल भी देखने को मिलेंगे। छठे भाव पर शनि के उत्तम फल देखने को मिलते हैं। शत्रु नाशक का कार्य करते हैं, इसलिए शत्रुओं पर आपकी पकड़ मजबूत बनेगी। शत्रुओं की चिंता परेशानी शनि पर छोड़ दें। व्यापारी दोस्त अपने प्रतिद्वंदी पर सफलता प्राप्त करेंगे। व्यापार की प्रतिस्पर्धा में आगे बढ़ेंगे। व्यापार में विस्तार के लिए ऋण की आवश्यकता है तो प्रयास करने से सरलता से उपलब्ध हो सकता है। परंतु चतुर्थ भाव पर शनि की वक्र दृष्टि माता जी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर विपरीत प्रभाव डाल सकती है। इसलिए माता जी के साथ संबंधों में स्नेह और मधुरता में कोई कमी ना करें। उनके स्वास्थ्य की भी नियमित रूप से जांच पड़ताल करवाते रहें। स्वास्थ्य की अनदेखी ना करें। उपाय के रूप में सितंबर माह में घर परिवार के बड़े बुजुर्गों और साधु संतों की सेवा कर उनका आशीर्वाद लें तो भाग्यवा पर संचार कर रहे गुरु के और अधिक बेहतरीन परिणाम देखने को मिलेंगे। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।